Hello friends, welcome to my channel Tasty Kitchen. आज मैं आपको Chane ke daal ki katli बताऊंगी और बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट के साथ। और ये इतनी टेस्टी, सॉफ्ट और दानेदार बनती है कि मुंह में रखते ही घुल जाती है। इसे बनाना बहुत ही आसान है और कम से कम घी में भी इसे हम लोग बना सकते हैं और बहुत ही अच्छा बनता है। तो इसके लिए मैंने लिया है कि डेसिकेटेड नारियल, इलायची, घी, काजू, बादाम, चीनी, Chane ke daal. सबसे पहले हमें भिगोए हुए दाल को, जिसको मैंने दो घंटे के लिए भिगो करके रखा था, उसे हमें बॉईल करना है। पर इसको बॉईल इतना करना है कि वो दाल की तरह मैसी ना हो, पर सॉफ्ट हो जानी चाहिए हल्की सी। तो उसे मैंने उबालने के लिए रख दिया है। अब इसके ऊपर जो इस तरह से स्कम आता रहता है, इस तरह से उसको हमें निकाल देना है चम्मच से। चने को उबालने के लिए आप इस तरह से खुले बर्तन का ही यूज़ करें। कुकर में चने की दाल को बॉईल ना करें, क्योंकि कुकर में उबालने से चने का दाल बहुत ही मैसी हो जाता है। अब यहाँ पर चने की दाल को उबलते हुए लगभग 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। इसे दबा करके देखेंगे तो इस तरह से ये आसानी से मैश हो रहा है। तो बस इस तरह के दाल ही हमें चाहिए। अब इसे निकाल करके हमें बिल्कुल पानी को छान लेना है और बिल्कुल ठंडा करके इसे ग्राइंड कर लेना है। इस तरह से जब दाल हम खुले में, खुले बर्तन में उबालते हैं तो बहुत ही अच्छा ग्राइंड होता है। और अगर इसे हम कुकर में उबालेंगे तो बिल्कुल मैसी सा बन जाएगा और ग्राइंड होगा ही नहीं, और इसे फिर भूनने में भी हमें दिक्कत आएगी। तो देखिए यहाँ पर बिना पानी के मैंने इसे ग्राइंड किया, कितना अच्छा भुरभुरा सा पिस गया है। तो इसी तरह से हमें पूरे दाल को पीस लेना है। अब इस ग्राइंड किए हुए दाल को हमें अच्छे से रोस्ट करना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर दो चम्मच के लगभग देसी घी ऐड कर रही हूँ। आप अगर इसमें डालडा यूज़ करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। अब इसमें सारे ग्राइंड किए हुए दाल को बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर हमें भूनते रहना है, जब तक कि इसका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए और अच्छी सी खुशबू ना आ जाए। और इसे भूनते हुए हमें लगभग तीस से पैंतीस मिनट का समय लग सकता है, तो तभी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है हलवे का। अब यहाँ पर दाल को भूनते हुए मुझे 25 से 30 मिनट हो चुके हैं स्लो फ्लेम पर, तो दाल रेडी है। अब फिर से हमें सेम कढ़ाई लेना है और उसमें दो चम्मच मैं घी ऐड कर रही हूँ। और इसमें मैंने जो ड्राई फ्रूट को कट करके रखा था उसे हल्का सा रोस्ट कर लेना है, काजू, बादाम। और यहाँ पर मैंने कद्दूकस करके नारियल लिया था सूखा हुआ, तो उसे हमें रोस्ट कर लेना है एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर, ये जलने नहीं चाहिए। अब ये रोस्ट हो चुके हैं तो इसमें मैं एक कटोरी चीनी डाल रही हूँ। यहाँ पर चीनी और दाल का मेजरमेंट इक्वल रखना है। और चीनी डालने के बाद मैं यहाँ पर आधा कटोरी पानी ऐड कर रही हूँ।
अब यहाँ पर मैंने जो कटोरी ली है उसी से मैंने सारा मेजरमेंट किया था। इसी से मैंने एक कटोरी Chane ki daal, एक कटोरी चीनी और इसे आधा कटोरी मैंने पानी चाशनी बनाने के लिए ऐड किया है। तो मेज़रमेंट बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल आसान है इसका। तो एक कटोरी सेट कर लें और उसी से सारा मेज़रमेंट करें। अब चीनी के पूरी तरह से मेल्ट होने तक हमें Sugar सिरप को पकाना है। तो यहाँ पर Sugar अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है तो इसमें Ilayichi ऐड कर देंगे। और यहाँ पर मैं येलो फूड कलर ऐड कर रही हूँ, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, चाहे तो डालें या स्किप कर सकते हैं। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसमें जो हम लोगों ने दाल को भून करके रखा था वो थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते जाएं और जल्दी जल्दी से चलाते हुए मिक्स करते जाएं। चाशनी में अच्छी तरह से दाल को मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पर एक से दो चम्मच घी ऐड कर रही हूँ। मैं यहाँ पर कम से कम घी में बना रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा घी पसंद हो तो यहाँ पर आप ज़्यादा घी ऐड कर सकते हैं। घी ऐड करने से हमारे बर्फ़ी में बहुत अच्छा साइन आएगा और टेस्ट भी बढ़ जाएगा। सभी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और फटाफट से इसे हमें ग्रीस किए हुए ट्रे में ट्रांसफ़र कर लेना है और इसे हमें अच्छी तरह से फैला लेना है। इसे फैलाने के लिए एक कटोरी ले सकते हैं, उसके नीचे के पोर्शन पे घी लगा लें आप और उस तरह से इसे फ्लैट करते हुए जाएं, ये बहुत अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। उसके ऊपर हमें ड्राई फ्रूट्स डाल देने हैं और फिर से कटोरी से दबाते हुए इसे अच्छी तरह से इस पर चिपका देना है। यहाँ पर मैंने ड्राई फ्रूट्स में Kaju, Badam, नारियल और पिस्ता लिया है। आप अपने मनपसंद जो भी ड्राई फ्रूट्स जैसे चिरौंजी, किशमिश वगैरह भी आप ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। अब इसे हमें बिल्कुल ठंडा कर लेना है, उसके बाद ही इसके पीस कट करेंगे हम। तो यहाँ पर जो है हलवा बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है, तो इसे हम कतली का शेप दे देंगे। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल पर न्यू है और अब तक आपने subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिएगा। इस तरह से इसे ट्रायंगल शेप में काट करके आप इसे कतली का शेप दे दें। तो अब हमारी Chane ki daal ki katli बिल्कुल रेडी है। ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी बनती है और इसे आप पंद्रह दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगी। तो इस shabebarat आप इसे ज़रूर बनाइए और अगर आपको पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। देखिए मैं इसे आपको तोड़ करके दिखा रही हूँ कितनी सॉफ्ट बनी है।